Hello friends, welcome back to my channel. तो आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ चाय के साथ में खाने वाला टेस्टी स्नैक। आप इसे एक बार बनाकर महीने भर तक इजीली स्टोर करके खा सकते हैं। चाय के साथ खाइए या फिर आप इसे अपने साथ में ट्रैवल में भी ले जा सकते हैं as a snack. Lunch box में भी रख सकते हैं बच्चों को। बाहर के स्नैक्स रखने से अच्छा है घर पर ये बना के रखो, बहुत टेस्टी बनता है, ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पर हमने ली है मूंग दाल 200 ग्राम, यानी कि एक कप से थोड़ी सी ज़्यादा, जिसे आपको कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रखना है या फिर ओवरनाइट सोक करके रख सकते हैं। यहाँ पर इसका पानी हमने निकाल दिया है। मिक्सर जार में हम इसको डाल देते हैं। थोड़ा बहुत पानी रहता है, कोई दिक्कत नहीं है, बट अब आपको इसमें पानी ऐड नहीं करना है। देखिए, दाल को मैंने पाँच से घंटे छः घंटे भिगोने के लिए क्यों बोला है, उससे क्या होता है, दाल जल्दी पिस जाती है। यदि आप इसको गुनगुने पानी में दो या तीन घंटे भिगो के रखोगे ना, तो पिसने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बस यही फ़र्क होता है। तब यहाँ पर ये दाल अच्छे से पिसकर तैयार होगी। बिल्कुल आपको इसका पेस्ट बनाना है, दाना नहीं रहना चाहिए और पानी नहीं डालना है। इसमें डाल देना जीरा वन थर्ड स्पून, थोड़ा सा हल्दी कलर के लिए, स्वाद अनुसार इसमें जाएगा नमक। साथ में आपके पास में चिली फ्लेक्स यदि है तो वो आप डाल सकते हैं, वरना आप रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर दो चम्मच आपको डालना है घी, इसको ना क्रिस्पी करने के लिए। यहाँ पर चाहिए मैदा। पहले ये जो चीज़ें हैं ना सब डाल के आपको मिला लेना है और मैदा ना आपको पूरा नहीं डालना एक साथ, ज़रूरत के हिसाब से आपको इसमें यूज़ करना है। आप ये मान लीजिए ये पेस्ट से आपको मैदा डाल डाल के थोड़ा थोड़ा डो तैयार करना है, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, बस उतना ही मैदा कि बस ये आपका आटा लगकर तैयार हो जाए। और कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए, जैसे आप पूड़ी के लिए लगाते हो ना, मतलब रेगुलर से थोड़ा सा हार्ड रहता है, वैसा होना चाहिए। तो यहाँ पर ये डो लगकर तैयार हो गया है और ये डो ना बिल्कुल नॉर्मल डो की तरह लगता है, बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल। तो ये हो गया है। इस पर आप थोड़ा सा ऑयल या घी का हाथ लगा देना ताकि ऊपर से ड्राई ना हो। और फिर आप इसको पाँच सात मिनट के लिए ढक कर रख देना ताकि ये और अच्छे से सेट हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ी देर बाद हम इसको चेक कर लेते हैं। आप इसको हल्का सा नीट कर लेना और फिर हम इसमें से पेड़े तैयार करेंगे। तो आपको जैसे दो रोटी के बराबर एक पेड़ा आपको बनाना है और फिर आपको इसे बेल कर तैयार करना है। आप यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा ले लेना और बस इसे ऐसे ही नॉर्मली बेल लेना। आपको इसे कितना पतला बेलना है, जैसे आप रोटी बनाते हो ना, उतना ही पतला आपको इसे बेल कर तैयार करना है, ये इस तरीके से। और अब यहाँ पर हम ना हल्का हल्का सा एजेस को कट कर देंगे ताकि हम इसको ना स्क्वायर शेप में निकाल सकें।
एजेस से कट कर दिया है। अब आप इसको इस तरीके से जितना आपको बनाना है मतलब ये इतना इजी होता है ना कि आप ना इसको जैसे चाहे वैसे शेप में बना सकते हैं। बहुत इजी रहता है इसको हैंडल करना। तो ये मैं आपको एक दिखा देती हूँ इस तरीके से और बस इसे ऑयल में डाल देते हैं। यहाँ पर बहुत ज़रूरी है ऑयल का टेम्परेचर। ऑयल आपको मीडियम टू लो रखना है। ज़्यादा तेज़ गर्म होगा तो क्या होगा, ये ना क्रिस्पी नहीं होंगे। या फिर ये मान लीजिए जैसे हम समोसे बनाते हैं ना लो फ्लेम पर, या फिर नॉर्मली Mathri सेकते हैं, वैसे उतना ही आपको ऑयल का टेम्परेचर रखना है। धीमी गैस पर होगी तो अच्छा क्रिस्पी बनेंगे, अंदर तक अच्छा से सेकेंगे, वरना क्या होगा बाहर से जल्दी सिक जाएँगे और अंदर से सॉफ्ट रहेंगे पूड़ी की तरह। तो अच्छा रिजल्ट चाहिए तो फिर इसको लो फ्लेम पर सेकिए। कुछ यहाँ पर पफ की तरह फूल जाएँगे और बाकी कुछ ऐसे रहेंगे, बट जो क्रिस्पी है ना वो दोनों ही तरीके से होंगे। तो यहाँ पर ये देखिए फर्स्ट बैच सिक कर तैयार हो गया है। कुछ सेकंड्स के लिए इसे तिरछा करके रखना ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वापस से कढ़ाई में चला जाए और बस आप इसको निकाल लेना। तो यहाँ पर ये हमारा पहला बैच बनकर तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम और भी बनाकर तैयार कर लेंगे। ऑयल टेम्परेचर का ध्यान रखना है और बस ऐसे ही बनाते जाना और फ्राई करते जाना। बहुत सिंपल है। देखिए इसमें दाल का भी यूज़ हुआ है, तो ऐसा नहीं आपने पूरा मैदे से बनाया है। और टेस्ट है ना, आप चाय के साथ बनाओ, आप इसकी ना जो चाट बनती है ना पापड़ी चाट, वो भी बना के खा सकते हो। और ट्राई ज़रूर करना, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप प्रॉपर बताया है। बाकी आपको कुछ भी दिक्कत रहती है ना, कोई भी कन्फ्यूज़न रहता है तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो बस सभी इस तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये हो गया है तैयार। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए ना, आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर भर के रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। और ये एकदम खस्ता बनते हैं, ये देखिए इस तरीके से। आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, एज ए स्नैक जब छोटी मोटी भूख लगती है तब खा सकते हैं, या फिर आप सिंपली इस पर आलू और सॉल्ट चटनी डाल के इसकी चाट बना सकते हैं। आप चाहें तो इसे दाल की Mathri कह सकते हैं, दाल पापड़ी कह सकते हैं, दाल के पफ कह सकते हैं। ट्राई करके बताइएगा और पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना आज की Recipe आपको कैसी लगी। Thank you.